आज मने बनीड वाव यमी यमी मैं ने वीडियो ने बनाई क्योंकि लाइट चली थी लाइट आई है तो वैसे ही मसाला पनीड नमक अमेच हल्दी मसाले को भूल लेना है उसमें टोमाटर डालना है प्याज प्यूरी डालनी पनीड त्यार हो जाएगा यमी यमी पनीर की सब्जी ओर है कुल्चे वाउ यमी यमी इसको इस तर्ण से कटकर लेते हैं यह लाइट गही हुए हमारी ना अब पर्शानी होई लाइट के भीना ना कुश्बत तो में इस कुल्चे को ना इस तर्ण से कटकर लेते हैं थोड़ा सा आप गरम करेंगे ला तो इस तरह से दिया तो चलिए आज हमें इसे स्पेशिल डिश्टाल कर जाएं तो इसे मैंने दो हसुन में कट कर लिया इसके उपर हम लगाएंगे अपनी पिशन की और से चटनी आपको जो पसंद है थोड़ी से में ग्रीन चटनी मिक्स हो करना कुछ नहीं दिख रहा हमें तो इसे चटनी को प्लाई कर देते हैं अब भी ये अचयों इसके उपर थोड़े से ओल्य यह लगा देते हैं तो इसके आप लिए फीए ज़ाय कर देते हैं पार प्रेंबगाने पनीर की सबजी इसके उपर यीवो प्रेंबगाई करते हैं इसे पनीर बनाया था लेकिन इसकी वेशियर नहीं करता है इस तरह से बहुत ही जनी इसके उपर अपने टोमाटो टोमाटो केचप अपलाई कर देगे इसके उपर हमने एपीस रखे लेना इसके उपने तुट पिक लगा देगे इससे में रख लेकिने तो चिली इसे न रोच कर लेटे इसे में रखंगी तवे पे तबागरू कर दिया इसे तवी बने रखे रखे लेकिने तो यह मारा स्टॉफ्ट बन गया है स्टॉफ्ट कुल्चा तो इसे चलिया हम इसे निकाल लेते हैं क्योंकि इसे पहले ही मैंने अच्छी पहां से रोष्ट कर लिया था इसके ओपर थोड़ी सी अपीजाब से लिए जो आपको चाहिए पसंद है मसाना डाल सकते हैं नाल में ले लिए चिटनी तुपनी का स्टॉफ्ट कुल्चा तयार है तो चलिये इसे निकाल लेते हैं चलिए इसे करें एंजोई तो चलिये इसे ट्राइ करिया